Hello and welcome back. तो आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो हम Wren And Martin का बुक 2 स्टार्ट कर चुके हैं और जिसमें आज का जो हमारा लेक्चर होगा ये चैप्टर 1 का Lecture 2 होगा, जिसके अंदर हम लोग, अ, ANALYSIS, TRANSFORMATION और SYNTHESIS के बारे में जानेंगे। तो Wren And Martin का जो बुक 2 है ये बेसिकली किस चीज़ से रिलेटेड है, ये कॉम्पोजिशन से रिलेटेड है। और कॉम्पोजिशन में बेसिकली देखो हमने ग्रामर के जितने भी रूल्स अभी तक सीखा, हम लोग उन रूल्स का, अ, सही इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं, हम लॉन्गर Sentences कैसे बना सकते हैं, sentence को हम स्ट्रक्चर कैसे कर सकते हैं, तो इन सारे चीज़ों से जुड़ा हुआ है आपका, अ, बुक 2। और आप लोगों का डिमांड भी था कि सर प्लीज़ बुक 2 स्टार्ट कीजिए और ब्लू, अ, बुक 2 को पूरा कंप्लीट करवाइए। देखो मैं करवा तो दूंगा कंप्लीट, लेकिन, अ, थोड़ा टाइम लगेगा, क्योंकि आप बोलोगे सर 2 से 3 दिन में आप कंप्लीट करा दीजिए, एक महीने के अंदर कंप्लीट करा दीजिए, तो ऐसा नहीं होगा, क्योंकि, अ, बहुत सारी चीज़ों को समझाना होता है, बहुत सारे, अ, कंसेप्ट होते हैं, कुछ कंसेप्ट बहुत ही आसान होता है, कुछ बहुत ही कॉम्प्लेक्स होता है, तो इन चीज़ों को समझाने के लिए, सिंप्लीफाई करने के लिए थोड़ा टाइम लगता है, ठीक है। तो हम लोग चैप्टर 1 स्टार्ट कर चुके हैं, जिसमें हम सिंपल sentence के ANALYSIS के बारे में जान रहे थे, एक सिंपल Sentences में क्या-क्या चीज़ें होती हैं उनके बारे में हम जान रहे थे। तो लास्ट क्लास में मैंने आपको बताया था Subject और Predicate के बारे में। तो Subject और Predicate तो खैर हमने बुक 1 में भी पढ़ा था, लेकिन बुक 2 में हमने क्या सीखा कि Subject और Predicate में और कौन-कौन से एलिमेंट जुड़ सकते हैं, जैसे Subject को डिस्क्राइब करने के लिए क्या-क्या चीज़ें आ सकते हैं। तो हमने Subject Attribute के बारे में पिछले क्लास में, अ, पढ़ा था। तो आज जो हम लोग जानेंगे, हम लोग verb Attribute के बारे में जानेंगे, यानी Subject को Attribute करने वाले जितने भी एलिमेंट्स थे हमने सब चीज़ के बारे में जान लिया। वर्ब को कौन-कौन से चीज़ Attribute कर सकते हैं, यानी Predicate को अगर हम और एक्सपैंड करना चाहें तो Predicate और कैसे बड़ा बन सकता है। और Predicate में खास करके जो हमारा मेन पार्ट होता है ये होता है वर्ब। तो वर्ब जो होता है Predicate का हमेशा मेन पार्ट होता है, ठीक है। तो वर्ब को और कौन-कौन सा चीज मॉडिफाई कर सकता है हम उन्हीं के बारे में जानेंगे। तो आज का हमारा लेक्चर बेसिकली इसी चीज पे आधारित होगा, ठीक है। चलिए, तो टाइम को ज्यादा हम वेस्ट नहीं करेंगे, सीधे अपने टॉपिक पे आते हैं। जैसे हमने बहुत ही छोटा सा sentence यहाँ पर लिया है, ठीक है। अब देखो ये छोटा सा sentence क्या है। Good, good afternoon everyone, very good afternoon. तो देखो ध्यान देना, देखो सबसे छोटा sentence की अगर हम बात करें, सबसे छोटा sentence की बात करें, वैसे तो sentence एक word का भी होता है, sentence एक word का भी हो सकता है। लोग कहते हैं कि sentence is a group of words, लेकिन sentence एक word का भी हो सकता है। और वो एक word पता है क्या होगा, वर्ब होगा। बिना वर्ब के sentence तो संभव नहीं है। बिना Subject का sentence आपको मिल भी सकता है, लेकिन बिना वर्ब के sentence नहीं मिल सकता है। लेकिन बिना Subject का ये भी कहना थोड़ा उचित नहीं होगा, क्योंकि Subject और वर्ब दोनों ही कंपलसरी पार्ट है किसी sentence का। हाँ, Subject को कभी-कभी छिपा दिया जाता है, कभी-कभी sentence में Subject को लोग छिपा देते हैं, ठीक है। मतलब Subject वहां पर अंडरस्टूड होता है। जैसे अगर मैंने एक, एक word का sentence बोला गो, जै-, जैसे कि मैंने एक word का sentence बोला गो, ठीक है, गो, और यहाँ पर हमने लगा दिया फुल स्टॉप। तो ये पूरा के पूरा sentence है। मैं आपको बोल रहा हूँ गो, तो गो जो है ना, ये जो sentence हमने लिखा ये इंपेरेटिव sentence में आता है। इंपेरेटिव sentence हम वैसे sentence को बोलते हैं जिसमें हम इंस्ट्रक्शन देने का काम करते हैं, ऑर्डर देने का काम करते हैं, एडवाइस रिक्वेस्ट देने का काम करते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, तो यहाँ पर हमने बोला गो, जाओ, तो ये अपने आप में sentence है। तो देखो यहाँ पर गो जो है ना, ये वर्ब है। गो क्या है? ये वर्ब है। लेकिन सर बिना Subject का तो sentence होता नहीं है, तो इसमें तो Subject हमें दिखा नहीं। देखो Subject यहाँ पर बिल्कुल है, लेकिन ये Subject यहाँ पर अंडरस्टूड है, Subject यहाँ पर लिखा नहीं गया। जैसे मैंने बोला गो, तो मैंने किसको गो बोला? मैंने आपको बोला गो, यानी आपको का मतलब क्या हो गया, आप सेकंड पर्सन है, सेकंड पर्सन मतलब यू। तो जब ये बात बोला गया यहाँ पर कि गो, तो इसका मतलब ये नहीं है कि यहाँ पर Subject नहीं है। Subject यहाँ पर जो है ना, यू जो है ना, यू यहाँ पर अंडरस्टूड है, ये यू यहाँ पर अंडरस्टूड है। तो कुल मिलाकर के हम ये कह सकते हैं कि Subject और किसी भी sentence के लिए Subject और वर्ब दोनों ही इंपॉर्टेंट पार्ट्स होता है, ठीक है। तो अगर हमें अगर छोटा sentence मिलेगा जिसमें Subject और वर्ब दोनों होगा, तो कम से कम ध्यान दीजिएगा, एक छोटा sentence में कम से कम हमें Subject मिलेगा। देखो पीपल क्या है, पीपल यहां पर Subject है, और हमने यहां पर लिखा है एक्ट। एक्ट वास्तव में क्या है, यहां पर एक्ट जो है ना, ये वर्ब है। एक्ट क्या है, ये वर्ब है, ठीक है। तो पीपल एक्ट, एक्ट का मतलब क्या होता है? एक्ट का मतलब होता है कोई एक्शन करना, कोई काम करना, कोई एक्टिविटी करना, पीपल एक्ट, ठीक है। तो यहां पर ये sentence है, ये कंप्लीट sentence है अपने आप में, ठीक है, ये अपने आप में कंप्लीट sentence है, पीपल एक्ट, पीपल एक्ट करते हैं, ठीक है। अब ध्यान देना, देखो Subject के जगह पे कौन आता है भाई, Subject के जगह पे कौन आता है? Subject के जगह पे नाउन आता है, Subject के जगह पे नाउन आता है, Subject के जगह पे कौन आता है? नाउन आता है। नहीं तो नाउन से मिलता जुलता जो भी चीज होगा, ठीक है, नाउन से मिलने जुलने वाले चीज को हम क्या बोलेंगे? नाउन इक्विवेलेंट बोलेंगे। हम क्या बोलेंगे? नाउन इक्विवेलेंट बोलेंगे, नाउन इक्विवेलेंट बोलेंगे, ठीक है। अब नाउन इक्विवेलेंट क्या हो सकता है? कोई भी ऐसा word या ग्रुप ऑफ वर्ड्स जो नाउन की तरह काम कर सकता है। तो Subject के जगह पे जो भी आएगा वो नाउन होगा या नाउन का ही जात भाई होगा, ठीक है, नाउन का इक्विवेलेंट होगा। जैसे नाउन का जात भाई में एक प्रोनाउन भी आता है, नाउन का छोटा भाई प्रोनाउन। तो कहने का मतलब है कि Subject के जगह पे जब भी आएगा तो नाउन आएगा या तो नाउन के इक्विवेलेंट आएगा। वर्ब के जगह पे कौन आएगा? तो भैया वर्ब के जगह पे वर्ब आता है। वर्ब के जगह पे कौन आता है? वर्ब के जगह पे वर्ब आता है। Subject के जगह पे नाउन आता है और वर्ब के जगह पे वर्ब आता है। बात समझ में आ रही है? तो एक चीज यहां पर ध्यान देना, देखो जैसे यहां पर हमने बोला पीपल, तो पीपल अपने आप में नाउन है, ठीक है, पीपल अपने आप में नाउन है, और एक्ट जो है ये अपने आप में वर्ब है।
अब मुझे ये बताना कि क्या पीपल से जुड़ा हुआ कोई और इंफॉर्मेशन मैं आपको दे रहा हूं? नहीं ना। क्या मैं पीपल के बारे में और भी कुछ बात आपको बता रहा हूं? नहीं ना। तो कहने का मतलब है कि यहां पर नाउन के साथ हमने कोई एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन नहीं जोड़ा, ठीक है। अच्छा, दूसरी बात है कि जब मैं एक्ट बोल रहा हूं तो वो किस तरह से एक्ट कर रहा है, कैसे एक्ट कर रहा है, इसके बारे में भी मैंने आपको कोई जानकारी दिया? आपको इसके बारे, मैंने इसके बारे में आपको कोई जानकारी नहीं दिया। तो यहाँ पर केवल नाउन है और वर्ब है, और नाउन से जुड़ा हमारे पास कोई इंफॉर्मेशन नहीं है और इस वर्ब से जुड़ा हुआ कोई इंफॉर्मेशन नहीं है। यानी कहने का मतलब है कि ये जो हमारा Subject है, ये जो हमारा Subject है और ये जो वर्ब है, इस Subject से जुड़ा हुआ हमारे पास कोई एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन नहीं है और इस वर्ब से जुड़ा हुआ भी हमारे पास कोई एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन नहीं है, कोई एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन नहीं है, ठीक है। बात समझ में आ रही है? लेकिन क्या आपको लगता है, देखो छोटा sentence होगा तो केवल Subject और वर्ब होगा, लेकिन जब sentence बड़ा होता है ना तो उसमें और भी कई सारे इंफॉर्मेशन जुटने लगते हैं। तो कहने का मतलब है कि हम कुछ इंफॉर्मेशन, ऐसा इंफॉर्मेशन हम जोड़ सकते हैं जो इस Subject को डिस्क्राइब करेगा, इस Subject को Attributes करेगा। हम कुछ ऐसा इंफॉर्मेशन जोड़ सकते हैं जो इस वर्ब को डिस्क्राइब करेगा, यानी इस वर्ब को Attributes करेगा। कोई भी ऐसा चीज, कोई भी ऐसा इंफॉर्मेशन जो Subject को डिस्क्राइब करे, यानी Subject को मॉडिफाई करे या वर्ब को मॉडिफाई करे, हम उसे Attribute कहेंगे। क्या कहेंगे? Attribute कहेंगे, ठीक है। Attribute हम उसको ही कहते हैं जो मॉडिफाई करने का काम करता है। बात समझ लिए आप? तो पिछले क्लास में मैंने आपको बताया कि कैसे कोई word या ग्रुप ऑफ वर्ड्स Subject को मॉडिफाई कर सकता है, यानी Subject का Attribute बन सकता है। तो आज के क्लास में हम जानेंगे कि वर्ब का Attribute कौन-कौन बन सकता है, ठीक है। तो जो वर्ब के Attribute बनेंगे ना, उसे हम क्या करें, उसे हम कहेंगे adverbial qualification कहेंगे, ठीक है। तो देखो, इसके बाद हम इसी sentence को दूसरे तरीके से यहां पर मैं आपको बताता हूं, ठीक है। जैसे हमने इसी sentence में कुछ और एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन जोड़ने का काम किया, तो जब हमने इसमें एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन जोड़ने का काम किया तो ध्यान दीजिएगा, किसी भी स-, किसी भी स-, देखिए Subject जो होता है ना, Subject का मेन पार्ट होता है Subject word, Subject का मेन पार्ट होता है Subject word, और Predicate का मेन पार्ट होता है वर्ब। फिर से बात को सुनिएगा, ध्यान दीजिए, Subject आपको एक word का भी मिल सकता है, Subject पूरा ग्रुप ऑफ वर्ड्स भी मिल सकता है। वर्ब मतलब Predicate जो होता है, Predicate आपको एक word का भी मिल सकता है, Predicate में पूरा ग्रुप ऑफ वर्ड्स भी हो सकता है। लेकिन Subject का जो मेन पार्ट होता है ये Subject word होता है, और Predicate का जो मेन पार्ट होता है ना ये वर्ब होता है। जैसे कहने का मतलब है कि ये हमारा sentence है, तो ये हमारा Subject है और ये क्या है, वर्ब है, ठीक है। तो sentence को अगर हम डिवाइड करें तो ब्रॉडली इसमें दो पार्ट होता है, एक Subject होता है और एक Predicate होता है। तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ जो Subject है ना, तो इस Subject का मेन word कौन है भाई? मेन word इसमें हम क्या बोलेंगे, एक ही word का चीज है तो यही मेन word है। मतलब ये क्या है, ये पीपल क्या है, ये Subject word है, ये Subject word है। और ये जो पार्ट आप देख रहे हो ना, ये जो पार्ट देख रहे हो ये Predicate है। ये क्या है, ये Predicate है। किसी भी sentence में, किसी भी sentence में Subject को हटा दो तो Subject के बाद जो चीजें बचती है ना वो Predicate होता है। तो Predicate का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट क्या होता है? Predicate का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट क्या होता है? वर्ब होता है। Predicate का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, सबसे एसेंशियल पार्ट क्या होता है? वर्ब होता है। इसके बिना Predicate नहीं है और Subject word के बिना Subject नहीं है। बात समझ में आ रही है? तो फिर से मैं बोल रहा हूं, Subject का मेन पार्ट Subject word और Predicate का मेन पार्ट वर्ब, ठीक है। अब देखो इसमें हम कुछ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन जोड़ सकते हैं। हम Subject में भी कुछ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन जोड़ सकते हैं, हम वर्ब में भी कुछ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन जोड़ सकते हैं। तो देखो यहां पर sentence में हमारा इधर वाला पार्ट जो है ना Subject का पार्ट है और इधर वाला पार्ट जो है ना ये Predicate का पार्ट है। बात समझ में आ रही है? तो Subject का मेन पार्ट कौन हो गया? पीपल हो गया। यानी Subject word कौन है? Subject word है पीपल, Subject word है पीपल, ठीक है। ये है हमारा Subject word. और ध्यान देना ये हमारा Predicate है, तो Predicate का मेन पार्ट क्या हो गया? Predicate का मेन पार्ट हो गया वर्ब। Predicate का मेन पार्ट कौन हो गया? Predicate का मेन पार्ट हो गया वर्ब। बात समझ में आ रही है? अब देखो यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर Subject को मॉडिफाई करने के लिए एक्स्ट्रा word यहां पर आ रहा है। Subject को मॉडिफाई करने के लिए एक्स्ट्रा word आ रहा है। देखो पीपल, भाई किस तरह के पीपल? वाइज पीपल। तो ये क्या क्या एक तरह से पीपल को डिस्क्राइब किया, यानी Subject को डिस्क्राइब किया। Subject में कुछ नया मीनिंग जोड़ने का काम कर रहा है, Subject में कुछ नया इंफॉर्मेशन जोड़ने का काम कर रहा है। यहाँ इस एग्जाम्पल में Subject के साथ हमारा Subject के साथ कोई नया इंफॉर्मेशन नहीं जुड़ा हुआ है। यहाँ पर देखो एक नया इंफॉर्मेशन जुड़ गया वाइज। तो ध्यान दीजिएगा, जो भी word Subject को मॉडिफाई करेगा उसे हम Subject Attribute कहेंगे। तो ये जो वाइज है ना, ये Subject Attribute है, ठीक है, ये Subject Attribute है। अच्छा, उसके बाद अगर हम वर्ब की बात करें तो पीपल जो है ना एक्ट करते हैं। कैसे एक्ट करते हैं? वाइजली एक्ट करते हैं। तो वाइजली जो है ये किसको मॉडिफाई किया? फिर से सुनना, यहां पर वाइज जो है ना ये Subject को मॉडिफाई किया, ये Subject को मॉडिफाई किया। और एक्ट क्या है? एक्ट वर्ब है। तो वर्ब को किसने मॉडिफाई किया? वाइजली ने, ठीक है। तो यहां पर जो वाइज है ये हो गया Subject Attribute, ये हो गया Subject Attribute, Subject Attribute जो पिछले क्लास में मैंने आपको बताया था, Subject Attribute.
और जो भी देखो ये जो वाइजली word है ना, ये वाइजली word है, ये वर्ब में एक नया इंफॉर्मेशन जोड़ने का काम कर रहा है। तो जो वर्ब में नया इंफॉर्मेशन जोड़ने का काम करता है, जो वर्ब को Attributes करता है, उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम एडवर्ब बोलते हैं। तो वाइजली यहाँ पर क्या हो गया, ये एडवर्ब हो गया। वाइजली क्या हो गया, ये एडवर्ब हो गया। यहाँ तक आपको ये बात समझ में आ गया, ठीक है। Sir T R A three related literature भी तैयारी करवा दीजिए, ठीक है, करवा देंगे। Subject is the is a topic talked about, हाँ बिल्कुल यही बात मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था, ठीक है। हाँ तो यहाँ पर ध्यान देना, तो ये जो है ना, जो भी word, जो भी word या ग्रुप ऑफ वर्ड्स जो वर्ब को मॉडिफाई करेगा, जो वर्ब, जो वर्ब को मॉडिफाई करेगा उसे क्या कहेंगे, उसे एडवर्ब कहेंगे। यहाँ तक आपको बात पता चला, चल गया। तो आपको छोटे से छोटे sentence में दो चीज मिलेगा, Subject मिल जाएगा और वर्ब मिल जाएगा, ठीक है। और आपको Subject में भी कुछ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देखने को मिल जाएगा, वर्ब में भी आपको एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। Subject में जो इंफॉर्मेशन देगा उसे Subject Attribute कहेंगे, और जो वर्ब में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देने का काम करेगा उसे हम कहेंगे एडवर्ब कहेंगे। देखो इसी बात को समझाने के लिए मैंने इतना टाइम लिया, ठीक है। कभी-कभी तेज लोग तुरंत समझ जाते हैं, देखो समझदार को इशारा ही काफ़ी है, लेकिन, अ, मूर्ख लोगों को आप हजारों बार बताओगे तो भी नहीं समझ पाएगा। देखो उसके बाद यहाँ पर हमने कुछ एग्जाम्पल लिया, यहाँ पर हमने कुछ और एग्जाम्पल लिया। तो चलिए, जैसे अभी जो हमारा मेन फोकस होगा ना, ये होगा कि कौन सा word वर्ब को मॉडिफाई कर रहा है। हम लोग इस पे ध्यान नहीं देंगे कि कौन सा word Subject को मॉडिफाई कर रहा है, कौन सा word Subject को मॉडिफाई कर रहा है, ये चीज़ हम पिछले क्लास में पढ़ चुके हैं। आज के क्लास में, आज का जो हमारा मेन लेक्चर है ना, ये इस बात पे है कि कौन सा word, कौन कौन सा चीज़ जो है वो वर्ब को मॉडिफाई कर सकता है, वर्ब में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन जोड़ सकता है, ठीक है, उसी पे चर्चा हम करेंगे। तो ध्यान देना, यहाँ पर एक sentence है, पहला sentence देखो क्या है, I looked everywhere. तो आई यहाँ पर Subject हो गया और लुक्ड क्या हो गया, वर्ब हो गया। वर्ब पे ध्यान देना, Subject और वर्ब पे ध्यान देना। तो आई Subject हो गया और लुक्ड यहाँ पर क्या है, वर्ब है। अब ध्यान देना कि मैंने देखा, मैंने कहाँ देखा, I looked everywhere, मैं सब जगह देखा। तो ये एवरीवेयर जो है ना, ये एक नया इंफॉर्मेशन जोड़ने का काम कर रहा है। किसके साथ, तो वर्ब के साथ। किसके साथ, लुक्ड के साथ, वर्ब के साथ। तो वर्ब के साथ इसने नया इंफॉर्मेशन जोड़ा। एवरीवेयर जो है ना, ये मॉडिफाई किया। किसको मॉडिफाई किया, ये लुक को मॉडिफाई किया, ठीक है। तो ये एडवर्ब हो गया। उसके बाद she went home, तो शी जो है ना, शी यहाँ पर Subject है और वेंट वर्ब है। बात समझ में आ रही है। और वेंट जो वर्ब है, इस वर्ब को मॉडिफाई कौन कर रहा है, इस वर्ब को मॉडिफाई कर रहा है होम, होम मॉडिफाई कर रहा है, ठीक है। उसके बाद देखो We play, we play to win, तो we subject है और प्ले क्या है, प्ले uh, यहाँ पर वर्ब है और उस वर्ब को मॉडिफाई कौन कर रहा है, तो टू विन कर रहा है। कौन मॉडिफाई कर रहा है, टू विन कर रहा है। और टू विन जो है ना वो एक इन्फिनेटिव है। उसके बाद दे Subject है और बिहेव्ड यहाँ पर sentence का मेन वर्ब है। तो बिहेव का, बिहेव के बारे में और एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन क्या हमारे पास है, हमारे पास है कि इन अ फ्रेंडली मैनर वे लोग बिहेव करते हैं, ठीक है, वे लोग बिहेव किए हैं, वे लोग कैसे बिहेव किए हैं, इन अ फ्रेंडली मैनर, ठीक है, दोस्तों के जैसा। तो इन अ फ्रेंडली मैनर, ये जो पूरा के पूरा जो ग्रुप ऑफ वर्ड्स आप देख रहे हो इन अ फ्रेंडली मैनर, ये पूरा के पूरा क्या किया, बिहेव को मॉडिफाई किया, ये बिहेव को मॉडिफाई किया, ठीक है। उसके बाद the sun having risen the fog disappeared. अब यहां पर एक sentence है, sentence क्या है, the fog disappeared, the fog disappeared. और इस पूरे sentence को, इस कंप्लीट sentence को मॉडिफाई कौन किया, ये फ्रेज जो है ना the sun having risen, the sun having risen, ये कोई sentence नहीं है, the sun having risen ये एक फ्रेज है और ये फ्रेज जो है ये पूरा के पूरा sentence को मॉडिफाई कर रहा है, ये पूरा के पूरा sentence को मॉडिफाई कर रहा है। बात समझ में आ रही है? तो यहां पर कौन-कौन से जो मतलब adverbial qualification है उसके बारे में हम जानेंगे, ठीक है। तो देखो अब यहां पर जो भी एग्जाम्पल्स है, तो यहां पर वर्ब को सभी जगह किसको मॉडिफाई कर रहा है, वर्ब को। देखो जहां जहां sentence में हमारा वर्ब है ना, उसको सबसे पहले हम अंडरलाइन कर लेते हैं। तो वर्ब देखो कौन कौन है इस sentence में। वर्ब है जो लुक्ड है, इसमें वेंट है, इसमें प्ले है, इसमें बिहेव्ड है और इसमें देखो डिसअपियर्ड है। लेकिन हालांकि यहाँ पर पूरे sentence को हम लेके चलेंगे, यहाँ पर वर्ब के साथ साथ पूरे sentence को लेके चलेंगे, ठीक है। तो अब ये जो ब्लू कलर से जो हमने अंडरलाइन किया, इन सभी चीजों को मॉडिफाई कौन कर रहा है, मतलब ये सभी वर्ब को मॉडिफाई कौन कर रहा है, तो ये वर्ब को मॉडिफाई कौन कर रहा है, यहाँ पर एवरीवेयर मॉडिफाई कर रहा है। पहले नंबर sentence में कौन मॉडिफाई कर रहा है, एवरीवेयर, ठीक है। दूसरे sentence में मॉडिफाई कौन कर रहा है, ये वेंट कर रहा है। तीसरे sentence में मॉडिफाई कौन कर रहा है, ये इन्फिनिटिव कर रहा है, यानी टू प्लस we one को क्या बोलते हैं, इन्फिनिटिव बोलते हैं, ये इन्फिनिटिव कर रहा है, ठीक है। अच्छा, ये चौथे नंबर sentence में कौन मॉडिफाई कर रहा है, तो ये पूरा का पूरा फ्रेज है इन अ फ्रेंडली मैनर, ये पूरा का पूरा फ्रेज है जो बिहेव वर्ब को क्या कर रहा है, मॉडिफाई कर रहा है। उसके बाद the fog disappeared, ये कंप्लीट sentence को मॉडिफाई कौन कर रहा है, ये वाला फ्रेज कर रहा है, ये फ्रेज इसको मॉडिफाई कर रहा है। बात समझ में आ रही है? तो एक चीज ध्यान देना, जो वर्ब को मॉडिफाई करे या जो कंप्लीट sentence को मॉडिफाई करे उसे हम क्या बोलते हैं, एडवर्ब कहते हैं। क्या बोलते हैं, एडवर्ब कहते हैं। और एडवर्ब, इसे या तो हम एडवर्ब कहेंगे या फिर adverbial qualification कहेंगे, या तो एडवर्ब कहेंगे या तो adverbial qualification कहेंगे, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, तो यहां पर पहले sentence में जो है सबका नाम जान लेते हैं, सबका नाम जान लेते हैं, सबका हम नाम जान लेते हैं, ठीक है। तो पहले sentence में एवरीवेयर मॉडिफाई कर रहा है, तो एवरीवेयर क्या है, एवरीवेयर कैसा एडवर्ब है, एडवर्ब के भी तो अलग अलग टाइप होते हैं। कौन कौन सा ऐसा चीज़ होता है जो वर्ब को क्वालिफाई कर सकता है, वर्ब को मॉडिफाई कर सकता है, उसका नाम क्या होता है? तो यहाँ पर एवरीवेयर मॉडिफाई कर रहा है। तो एवरीवेयर क्या है, देखो क्या बोला जा रहा है। पहले नंबर पे the adverbial qualification, the adverbial qualification क्या है? The adverbial qualification is an adverb. तो ये क्या है? ये एक एडवर्ब है, ये बस एक एडवर्ब है। एवरीवेयर क्या है? ये एक एडवर्ब है। पहले sentence में क्या है? ये बस एक एडवर्ब है, इसके इसके साथ ज्यादा कुछ इंफॉर्मेशन हम नहीं जोड़ेंगे, ठीक है। अच्छा, दूसरे sentence में जो है ना होम है, तो होम अगर बात करोगे ना तो होम आप बोलोगे कि सर होम तो नाउन होता है, आप बोलोगे सर होम तो नाउन होता है, जी बिल्कुल होम नाउन होता है, लेकिन क्या कभी कोई नाउन एडवर्ब की तरह फंक्शन नहीं कर सकता है? क्या कभी कोई एक पार्ट ऑफ स्पीच दूसरे पार्ट ऑफ स्पीच के रूप में फंक्शन नहीं कर सकता है? बिल्कुल कर सकता है। तो सुनो, यहां पर होम क्या है? नाउन है। यहां पर होम क्या है? नाउन है। लेकिन नाउन ये देखने से है, लेकिन यहां फंक्शन किसका कर रहा है? यहां फंक्शन ये एडवर्ब का कर रहा है। तो ध्यान देना, कभी भी कोई नाउन, देखो केवल एडवर्ब ही एडवर्ब की तरह फंक्शन कर सकता है, वो अलग बात हो गया, लेकिन नाउन भी अगर एडवर्ब का काम करने लगे, एडजेक्टिव भी एडवर्ब का काम करने लगे, तो कभी भी नाउन या एडवर्ब एडजेक्टिव का काम करता है तो उसे हम adverbial एक्यूजेटिव बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Adverbial accusative. कभी भी आपसे कोई पूछे कि adverbial एक्यूजेटिव हम किसको बोलते हैं, तो आपको क्या बताना है कि अगर कोई नाउन या प्रोनाउन या एडजेक्टिव एडवर्ब का काम करने लगे तो उसे ही हम कहते हैं adverbial एक्यूजेटिव। क्या बोलते हैं? Adverbial एक्यूजेटिव बोलते हैं। बात समझ में आ रही है? जैसे कहने का मतलब है कि एवरीवेयर सिर्फ एडवर्ब है, लेकिन होम जो है ना ये सिर्फ एडवर्ब नहीं है। होम जो है ना ये सिर्फ एडवर्ब नहीं है, होम एक तरह से नाउन भी है, किसी sentence में नाउन की तरह भी हम यूज कर सकते हैं, और ये यहां पर वेंट को मॉडिफाई कर रहा है तो ये एडवर्ब की तरह भी यूज हो रहा है, ठीक है। तो इसलिए होम जो है ना ये एडवर्ब तो है, लेकिन ये adverbial एक्यूजेटिव है, adverbial एक्यूजेटिव है। बात समझ में आ रही है? उसके बाद देखो किसी वर्ब को इन्फिनेटिव भी मॉडिफाई कर सकता है, तो टू विन जो है ना, टू विन जो है ना ये प्ले को मॉडिफाई कर रहा है, ठीक है। और एक रीजन भी बता रहा है कि हम क्यों खेलते हैं भाई, जीतने के लिए खेलते हैं। तो ध्यान देना, कभी भी अगर आपको कोई भी verb two plus V one के फॉर्म में मिले तो इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं इन्फिनेटिव, इसको हम कहते हैं इन्फिनेटिव, ठीक है। तो इन्फिनेटिव भी किसी sentence में इन्फिनेटिव भी किसी वर्ब को मॉडिफाई कर सकता है। तो यहां पर हम कह सकते हैं थर्ड नंबर में है ना, the adverbial qualification is a gerundial infinitive. भाई जेरंडियल इन्फिनेटिव किसको बोलते हैं? ध्यान देना, इन्फिनेटिव तो भाई नाउन का भी काम कर सकता है। ये जो टू प्लस we one है, आपने देखा होगा कि ये कभी कभी नाउन का भी काम करता है। तो टू प्लस we one को हम इन्फिनेटिव कहते हैं और ये नाउन का भी काम कर सकता है।
और ये जो है आ, ये एडवर्ब का भी काम कर सकता है, एडवर्ब यानी मॉडिफायर का भी काम कर सकता है। लेकिन सर हमें कैसे पता चलेगा कि ये नाउन का काम कब कर रहा है और ये एडवर्ब का काम कब कर रहा है? देखो इसके लिए मैं एक ट्रिक बताता हूँ। इसके लिए देखो ट्रिक क्या है, इसके लिए बहुत ही सिंपल सा ट्रिक है। और ट्रिक ये है कि अगर क्या का जवाब दे रहा हो, अगर किसी sentence में ये टू प्लस we one क्या का जवाब दे रहा हो तो समझ जाना कि नाउन है। और अगर क्यों का जवाब दे रहा हो, अगर क्यों का जवाब दे रहा हो, अगर वो क्यों का जवाब दे रहा हो तो समझ जाना कि ये जो टू प्लस we one है ना, ये एडवर्ब है। फॉर एग्जाम्पल देखो, यहां समझो, यहां जो टू प्लस we one है ना, ये क्यों का जवाब दे रहा है, ये किसका जवाब दे रहा है, ये क्यों का जवाब दे रहा है। हम लोग खेलते हैं, क्वेश्चन करो क्यों खेलते हैं, हम लोग खेलते हैं, क्यों खेलते हैं। अच्छा हम लोग क्या खेलते हैं वो नहीं बोला जा रहा है, हम लोग क्यों खेलते हैं, तो जीतने के लिए। तो यहां पर ये क्यों का जवाब दे रहा है, इसलिए टू विन जो है ना ये इन्फिनेटिव है और एडवर्ब का काम कर रहा है। उसके बाद जैसे हमने एक sentence और लिखा, I want to win, I want to win. अब देखो यहां पर भी हमने सेम इन्फिनेटिव को रखा, यहां पर भी हमने सेम इन्फिनेटिव को रखा, I want to win. अब मुझे बताना ये जो टू विन है ना, ये क्या का जवाब दे रहा है या फिर क्यों का जवाब दे रहा है। तो आप देखोगे कि ये जो टू विन है ना, ये क्या का जवाब दे रहा है, ये क्या का जवाब दे रहा है। देखो मैं चाहता हूं, I want, मैं क्यों चाहता हूं नहीं है, मैं क्या चाहता हूं। तो मैं क्या चाहता हूं, मैं जीतना चाहता हूं, मैं जीतना चाहता हूं, ठीक है। तो ये क्या का जवाब है। तो यहां पर जो टू विन है ना, ये नाउन का काम कर रहा है, ये नाउन का काम कर रहा है, ठीक है। लेकिन इस वाले sentence में, इस वाले sentence में वी प्ले टू विन, हम लोग खेलते हैं, क्या खेलते नहीं, हम लोग क्यों खेलते हैं, जीतने के लिए। तो ये क्यों का जवाब है। तो यहां जो टू विन है ना, ये नाउन नहीं है, ये जो टू विन है ना, ये नाउन नहीं है, ये एडवर्ब का काम कर रहा है, ये एडवर्ब का काम कर रहा है। बात समझ में आ रही है? तो कभी भी कोई इन्फिनेटिव अगर वो एडवर्ब की तरह काम करे तो उसी इन्फिनेटिव को हम कहते हैं जेरेंडियल इन्फिनेटिव। क्या बोलते हैं उसको? हम जेरेंडियल इन्फिनेटिव कहते हैं। अब यहां से बात आपको बहुत अच्छे तरीके से आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। उसके बाद हम बात करें sentence नंबर फोर्थ की, तो sentence नंबर फोर्थ में क्या है कि sentence में Subject है दे और मेन वर्ब कौन है, बिहेव है। और बिहेव को मॉडिफाई करने के लिए कोई एक word नहीं आया, पूरा के पूरा ग्रुप ऑफ वर्ड्स आया है। तो पूरा के पूरा कौन ग्रुप ऑफ वर्ड्स है, इन अ फ्रेंडली मैनर। तो इन अ फ्रेंडली मैनर जो है ये ग्रुप ऑफ वर्ड्स है। और ये ग्रुप ऑफ वर्ड्स, कोई भी ग्रुप ऑफ वर्ड्स को हम फ्रेज कहते हैं। ग्रुप ऑफ वर्ड्स को तो sentence भी कहते हैं, बट sentence का अपना एक कंप्लीट मीनिंग होता है और उसमें Subject और Predicate भी होता है, ठीक है। लेकिन उसके अलावा अगर केवल ग्रुप ऑफ वर्ड्स मिल जाए तो उसे हम क्या कहते हैं, फ्रेज बोलते हैं। तो ये जो ग्रुप ऑफ वर्ड्स है ना, ये किसको मॉडिफाई कर रहा है, ये बिहेव को मॉडिफाई कर रहा है, वर्ब को मॉडिफाई कर रहा है। तो किसी वर्ब को एक अकेले सिंगल word भी मॉडिफाई कर सकता है और कभी-कभी पूरे ग्रुप ऑफ वर्ड्स उसको मॉडिफाई कर सकता है, ठीक है। तो यहां पर क्या वही बात लिखा गया कि sentence नंबर फोर्थ में the adverbial qualification is a group of words doing the work of an adverb. तो है पूरा ग्रुप ऑफ वर्ड्स, ये पूरा के पूरा ग्रुप ऑफ वर्ड्स है, लेकिन काम किसका कर रहा है, ये काम कर रहा है एडवर्ब का। ये किसके तरह काम कर रहा है, ये एडवर्ब की तरह काम कर रहा है, ठीक है। हाँ, जब अपलोड हो जाएगा तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, जब आपको सुविधा लगे तब आप देखिए वीडियो। हाँ अच्छा, ये यहां पर जो है ना क्वेश्चन नंबर फाइव में देखो, यहां जो ये द सन हैविंग राइजन है, ये मॉडिफाई कर रहा है। ये किसको मॉडिफाई कर रहा है, ये पूरा के पूरा sentence को। द फॉग डिसअपियर्ड, मतलब सनराइज होने के बाद क्या हुआ कि फॉग जो है ना वो डिसअपियर हो गया, ठीक है। Sentence का मीनिंग भी बता देता हूँ, वरना बहुत लोगों को मीनिंग नहीं भी आता है, ठीक है। और अगर आप यहां तक पहुंच चुके हैं इस किताब को पढ़ते पढ़ते तो जरूर आपका पहले से कंसेप्ट बहुत अच्छा होगा, तभी आप यहाँ इस लेवल तक पहुंच पाए। अदरवाइज जो बिगिनर है ना, बुक टू जो है Wren And Martin का जो बुक टू है ना, वो बिगिनर लोगों के लिए नहीं है। जो अभी भी ग्रामर पढ़ना शुरू कर रहा है उसको बहुत तरह का चीज समझ में भी नहीं आएगा कि ये सर जिरेंडियल इन्फिनेटिव क्या होता है, एक्यूजेटिव क्या होता है, ये सब टर्म उसको दिमाग में घुसेगा ही नहीं। लेकिन अगर आप बुक टू पढ़ रहे थे, इसका मतलब है कि पहले से आपकी ग्रामर बहुत अच्छा है, ठीक है, और उसको आप और अच्छा कर रहे हैं, क्योंकि बुक टू जो है ना वो अगले लेवल का चीज़ है। और अगर आप एकदम बिगिनर हो, एकदम बेसिक से अभी ग्रामर पढ़ना शुरू किए हो, तो ये वीडियो आपके लिए नहीं है। आप सबसे पहले पार्ट वन, पहले बुक वन को जितने, बुक वन में जितने वीडियोस बनाए पहले उसको देखिए, तब इसको देखिएगा, ठीक है। तो देखो कभी-कभी क्या होता है कि दो sentence को हम जोड़ करके एक बना देते हैं, दो sentence को हम कंबाइन कर देते हैं। तो दो sentence को कंबाइन करने के कई सारे तरीके होते हैं। दो sentence को कंबाइन करने के लिए हम कंजंक्शन का हेल्प लेते हैं या क्लाउज का हेल्प लेते हैं, और कभी-कभी दो sentence को, अ, कंबाइन करने के लिए, अ, हम पार्टिसिपल का हेल्प ले लेते हैं, ठीक है। पार्टिसिपल आपने सुना होगा, प्रेजेंट पार्टिसिपल, पास्ट पार्टिसिपल। तो कभी भी अगर पार्टिसिपल का यूज हो रहा, देखो किसी भी sentence में नाउन या प्रोनाउन, आपने पहला क्या लिया, नाउन या प्रोनाउन लिया, और उसके साथ आप एक पार्टिसिपल ले लिए, आप उसके साथ पार्टिसिपल ले लिए। पार्टिसिपल देखो प्रेजेंट पार्टिसिपल भी होता है, पास्ट पार्टिसिपल भी होता है। तो ये पूरा के पूरा जो फ्रेज होगा ना, ये पूरा के पूरा फ्रेज, अच्छा ये फ्रेज किस कॉम्बिनेशन से बनेगा, जिसमें कम से कम कोई नाउन या प्रोनाउन होना चाहिए और इसमें पार्टिसिपल होना चाहिए। पार्टिसिपल देखो we three के फॉर्म में होता है और we four के फॉर्म में होता है, I N G के फॉर्म में भी होता है और we three यानी कि ई डी या ई एन लगा रहता है जनरली, ठीक है। तो इसको हम फ्रेज बोलते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम फ्रेज बोलते हैं, इसको हम फ्रेज बोलते हैं। बात समझ में आ रही है? लेकिन पता है इसको कैसा फ्रेज बोलते हैं, इसको बोलते हैं एब्सोल्यूट फ्रेज बोलते हैं, इसको हम एब्सोल्यूट फ्रेज बोलते हैं। इसको हम एब्सोल्यूट फ्रेज क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये जो फ्रेज है ना, देखो यहाँ पर सन एक नाउन है और हैविंग राइजन, हैविंग और राइजन जो है ना ये पार्टिसिपल है, ये पार्टिसिपल है। तो इसके नाउन प्लस पार्टिसिपल के कॉम्बिनेशन से ये एक फ्रेज बना हुआ है, ठीक है। और ये जो the fog disappeared है ना, ये एक, ये एक एब्सोल्यूट sentence है। एब्सोल्यूट का मतलब कंप्लीट होता है, एब्सोल्यूट का मतलब कंप्लीट होता है। ये एक एब्सोल्यूट sentence है, ये एक एब्सोल्यूट sentence है। और ये जो फ्रेज है ये एब्सोल्यूट sentence को मॉडिफाई कर रहा है, मतलब ये sentence के किसी एक word को मॉडिफाई नहीं कर रहा है, ये पूरा के पूरा sentence को, कंप्लीटली sentence को मॉडिफाई कर रहा है। इसीलिए इसका नाम पड़ा है क्या, एब्सोल्यूट फ्रेज पड़ा है। इसीलिए इसका नाम क्या पड़ा है, एब्सोल्यूट फ्रेज पड़ा है, ठीक है। तो यहां पर देखो लिखा गया है कि जो पांचवें नंबर sentence में जो the sun having risen जो है, जो कि ये sentence को मॉडिफाई कर रहा है, इसका नाम क्या है, इसका नाम है, देखो क्या बोला जा रहा है कि the adverbial qualification is an absolute phrase. क्या है ये, एक एब्सोल्यूट फ्रेज है। बात समझ में आ गया। तो जो भी इसमें टर्म का यूज किया गया है, ठीक है, जो भी इसमें टर्म का यूज किया गया, एब्सोल्यूट फ्रेज हो गया, उसके बाद है जेरेंडियल इन्फिनेटिव हो गया, है ना, एक्यूजेटिव हो गया, ये सब चीज I hope कि आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि मैंने आपको बहुत सिंपल और ठेठ लैंग्वेज में समझाया और आपको मैं एग्जाम्पल दे करके और ट्रिक दे करके मैंने बताया, ठीक है। तो मैं कोशिश करता हूं कि चीजों को सिंपल वे में समझाऊं, है ना। अगर मैं कंप्लीटली बुक को ही यहां पर कॉपी पेस्ट करूंगा, मैं बुक को कॉपी पेस्ट नहीं कर सकता हूं, ठीक है। देखो दोनों का डायरेक्शन उसी तरफ है। मैं जो पढ़ा रहा हूं, अगर मैं sentence पढ़ा रहा हूं ना, तो देखो मेरा मेरा पढ़ाने का तरीका अलग है और बुक में हो सकता है किसी और तरीके से लिखा होगा, लेकिन दोनों का जो डेस्टिनेशन है, दोनों का जो गोल है ना, वो सेम है। दोनों को पहुंचना कहाँ है, sentence के पास ही पहुंचना है। क्योंकि मैंने कमेंट में देखा है, किसी ने बोला सर कि आप, आप डिट्टो हूबहू एग्जैक्ट बुक को क्यों नहीं पढ़ा रहे हैं? भैया पढ़ा तो वही चीज रहा है ना, अगर एग्जैक्ट बुक को ही मुझे पढ़ाना पड़ जाए तो फिर काहे को पढ़ाए, फिर खुद ही पढ़ लीजिए। फिर आप थोड़ा कॉमन सेंस का इस्तेमाल किया करो यार, बुक में तो बहुत कुछ दिया हुआ है। तो बेटर है कि अगर आप जिसमें कंफर्टेबल हो, अगर आपको लगता है बुक से हम पढ़ सकते हैं या लगता है कि बुक से बहुत सारी चीज़ों को मैं नहीं कवर कर रहा हूँ, सबसे पहली बात है कि ऐसा नहीं है कि मैंने बुक से कोई चीज़ छोड़ा है, मिस आउट किया है, जहाँ तक मैंने कुछ एक्स्ट्रा ही आपको बताया है, है ना, तो आप उस चीज़ को देख लीजिएगा। और कंप्लीट बुक को कॉपी पेस्ट हम नहीं कर सकते, ठीक है, सब हर किसी का तरीका अलग होता है बताने का, हम उसको सिंप्लीफाई कर रहे हैं और अपने लैंग्वेज उसको समझाने का कोशिश कर रहे हैं। हर किसी का गोल क्या होना चाहिए, समझना होना चाहिए, ना कि किसी चीज़ का कॉपी पेस्ट करना होना, ठीक है। तो कुछ कुछ अति ज्ञानी टाइप के जो लोग होते हैं ना, बहुत ज़्यादा जो ज्ञानी बाबा जो लोग होते हैं, पता नहीं ऐसे ऐसे ज्ञानी लोग आकर के मेरे वीडियो में कमेंट कर देते हैं, ठीक है। तो मैं आप लोगों से हाथ जोड़ता हूँ, ज्ञानी बाबा लोग दूर रहिएगा मेरे वीडियो से, आ, मुझे आपके ज्ञान का कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। चलिए, तो ये समझ में आ गया आपको? हाँ, ये चीज़ आपको समझ में आ गया। देखो दिक्कत क्या ना, आपने एक कहावत सुना होगा कि अधगर गगरी छलकत जाए, मतलब किसी के पास एकदम नॉलेज नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, किसी के पास अगर संपूर्ण नॉलेज है उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, किसी में जब आधा नॉलेज होता है ना तो छलकते रहता है वो, ठीक है। पहले से कभी कुछ और चीज़ पढ़ लिया है और अपना माइंडसेट चेंज नहीं कर रहा है, जिस जमाने में वो चीज़ पढ़ा था उसी माइंडसेट के साथ आज भी है, और पता चल रहा है कि उसको कहीं भी उसको सफलता नहीं मिल रहा है, लेकिन फिर भी अपने माइंडसेट को चेंज नहीं कर रहा है। तो बाबू एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि अगर मैं कोई चीज़ बोल रहा हूँ, ठीक है, तो इसका मतलब ये नहीं है, अगर मेरा अभी टॉपिक sentence है तो मैं sentence के बारे में बता रहा हूँ, तो इसका मतलब ये नहीं है ना कि मैं वर्ब के बारे में नहीं जानता हूँ, मैं टेंस के बारे में नहीं जानता हूँ, ठीक है। तो कुछ भी चीज़ों को अज्यूम करके मत चलना, है ना। जब तक आपके पास कोई चीज़ कंप्लीट, कोई एविडेंस नहीं है, तब तक आप किसी चीज़ों को अज्यूम करके मत चलना। आजकल की जनरेशन का बहुत खराब आदत क्या है ना कि चीज़ों को अज्यूम करके चलता है। अज्यूम करना बहुत फालतू, बहुत डेंजरस चीज़ होता है, ठीक है। तो समझ में आ रहा है? हाँ, मैं ये नहीं बोलता हूँ कि मेरे अंदर कोई कमी नहीं है, मैं हमेशा कंस्ट्रक्टिव सोचता हूँ। अगर आपके पास कोई जेन्युइन फीडबैक है ना तो प्लीज़, मैं तो चाहता हूँ कि आप लोग फीडबैक दीजिए, क्योंकि आपके फीडबैक ही मुझे इंप्रूव करने में हेल्प करता है। लेकिन इलॉजिकल, बिना सेंस का कोई भी फालतू का एडवाइस नहीं दिया कीजिएगा, ठीक है, जिसका कोई सेंस नहीं बनता, जिसका कोई लॉजिक नहीं बनता है। बात समझ में आ रही है? तो हम आज जो पढ़ रहे थे ना, आज हम पढ़ रहे थे adverbial qualification के बारे में। आज हम पढ़ रहे थे adverbial, मैं अगले पेज में बताता हूँ आपको साफ साफ थोड़ा, ठीक है। तो आज हमने पढ़ा क्या, adverbial qualification के बारे में।
adverbial qualification, ठीक है। और adverbial qualification का काम क्या होता है? इसका काम होता है मॉडिफाई करना। अच्छा, मैं बार-बार मॉडिफाई मॉडिफाई word बोल रहा हूं, आप लोग बताइएगा तो मॉडिफाई का एग्जैक्ट मीनिंग क्या होता है, आप लोग कमेंट में जरूर बताइएगा, ठीक है। इतना तो आप लोग मेहनत कर ही सकते हैं, ठीक है। तो adverbial qualification का काम क्या है? मॉडिफाई करना। भाई किसको मॉडिफाई करेगा ये? ये वर्ब को मॉडिफाई करेगा, ये वर्ब को मॉडिफाई करेगा, और नहीं तो ये कंप्लीट sentence को, कंप्लीट sentence को भी मॉडिफाई करेगा, कंप्लीट sentence को भी मॉडिफाई करेगा, ठीक है। तो adverbial qualification कौन-कौन बन सकता है, मैंने आपको बताया कौन-कौन सा ऐसा चीज है जो adverbial qualification बन सकता है, ठीक है। तो मैंने आपको क्या बताया कि adverbial qualification जो है कौन-कौन बन सकता है, तो एक एडवर्ब adverbial qualification बन सकता है, एक adverbial accusative adverbial qualification बन सकता है, एक इन्फिनेटिव adverbial qualification बन सकता है जिसको हम जेरेंडियल इन्फिनेटिव कहते हैं। अच्छा, कोई group of words, group of words को हम क्या कहते हैं? फ्रेज कहते हैं। तो कोई ग्रुप ऑफ वर्ड्स को एक सिंगल word नहीं बल्कि वर्ड्स का ग्रुप मिल करके कंप्लीट किसी वर्ब को या किसी कंप्लीट sentence को क्या कर सकता है? मॉडिफाई कर सकता है। या कोई एब्सोल्यूट फ्रेज जो है ना, ये sentence, अ, वर्ब को मॉडिफाई कर सकता है। तो इतने सारे चीज है, मतलब जेरेंडियल, अ, adverbial qualification के ये इतने सारे नाम हैं और ये सारा एग्जाम्पल से यहाँ पर समझाया गया, सारा एग्जाम्पल से समझाया गया। आई होप कि आज के टॉपिक आपको समझ में आया होगा कि adverbial qualification हम किसे कहते हैं, इसका काम क्या होता है, ये वर्ब में नया इंफॉर्मेशन जोड़ने का काम करता है या sentence में नया इंफॉर्मेशन जोड़ने का काम करता है, ठीक है। अगला क्लास और भी इंटरेस्टिंग रहने वाला है क्योंकि अगले क्लास में मैं आपको बताऊंगा ट्रांजिटिव और इनट्रांजिटिव वर्ब के बारे में, और ट्रांजिटिव और इनट्रांजिटिव वर्ब में कौन-कौन से तरह की चीजें जुड़ सकती है, उसमें ऑब्जेक्ट लगेगा कि नहीं लगेगा, ऑब्जेक्ट में भी एक डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है कि इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है। उसके बाद कॉम्प्लीमेंट, किसी, अ, sentence के Predicate को कंप्लीट करने के लिए हमें कुछ word का जरूरत होता है, उस word को हम कॉम्प्लीमेंट कहते हैं। तो कॉम्प्लीमेंट के बारे में भी हम पढ़ेंगे अगले क्लास में, ठीक है। तो जैसे जैसे ये क्लासेस बुक 2 का बढ़ेगा ना, लेवल और बढ़ते जाएगा और पढ़ने में भी बहुत मजा आएगा। फिर देखना, एक बार अगर sentence को आप एनालाइज करना सीख गए, sentence को तोड़ तोड़ कर समझना सीख गए, sentence को स्ट्रक्चर करना सीख गए, तो फिर समझ लीजिए कि आपकी इंग्लिश जो होगी ना वो नेक्स्ट लेवल की होगी। चाहे वो राइटिंग का काम हो, राइटिंग सेक्शन में भी आपको बहुत हेल्प करेगा, रीडिंग में तो और भी हेल्प करेगा, बड़े-बड़े लॉन्ग लॉन्ग sentences के मीनिंग को आप बहुत आसानी से समझ पाओगे, ठीक है। तो चलिए, अ, कैसा लगा वीडियो आपको बताइएगा कमेंट में लिखकर जरूर, लाइक और शेयर जरूर करें, ठीक है। मिलते हैं आपसे अगले क्लास में, टिल then it's bye bye.